नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव आपके अपने YouTube channel GK mahakumbh में स्वागत करता हूं। दोस्तों, लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड और लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड यानी कि आरपीएससी और आरएमएसएसएसबी के द्वारा कितने पदों पे भर्ती निकलेगी, उनका पाठ्यक्रम क्या होगा, कब तक भर्ती आएगी, आज इस वीडियो में सब कुछ चर्चा करेंगे। I hope कि ये वीडियो आपके लिए जिस वजह से बनाया गया है, यूज के लिए, वह आपकी सभी इन्फॉर्मेशन को प्रोवाइड मैं कराने की कोशिश करूँगा। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा आपसे कि 21/12/2021 को मैं इसलिए लेट मैंने वीडियो बनाना उचित समझा क्योंकि जब तक पूरे फैक्ट्स को न समझा जाए तब तक किसी चीज़ पे चर्चा नहीं की जाती है। लास्ट में बिहार लाइब्रेरियन के बारे में भी चर्चा करेंगे दोनों, क्योंकि दोनों का एग्ज़ाम जो है आपको करीब करीब पेपर एक ही रहेगा, कोई नहीं, फर्स्ट पेपर में थोड़ा चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो चर्चा करूंगा कि आ, किस तरीके के प्रश्न पूछेंगे जाएंगे, क्या-क्या टॉपिक रहेगा, सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो चैनल को बिना स्किप किए, बिना भगाए पूरी चीज़ देखिएगा। ये प्रेस नोट तो आपने देख ही लिया होगा। इसके सबसे लास्ट में यहाँ पे दे रखा है कि पुस्तकालय अध्यक्ष चौदह नंबर पे आरपीएससी माह दिसंबर, यानी कि ये तो आप लोग समझ गए होंगे कि आरपीएससी का जो एग्ज़ाम होगा वो दिसंबर दो हज़ार बाईस में कंप्लीट कराया जाएगा। लेकिन साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कौन सी भर्ती पहले निकलेगी। हमारे दिमाग में ये कन्फ्यूजन आता है कि सबसे पहले कौन सी भर्ती निकलेगी, क्यों, उसका रीज़न है। देखिए, जो सी लिप कंप्यूटर सर्टिफिकेट का कोर्स कर रखे हैं वह तो ग्रेड थर्ड की डालेंगे, लेकिन जो डिप्लोमा होल्डर हैं यानी कि डी लिब हैं और बी लिब हैं, बी एल आई एस हैं, वह जो है आरपीएससी का भी फॉर्म जो है अप्लाई करने की योग्यता रखते हैं। ग्रेजुएशन उनका होना चाहिए। तो पूरी चीज़ को इसी वीडियो में जो है कंफर्म किया जाएगा। आप यहाँ पे थोड़ा सा नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़िएगा तो यहाँ पे देखिए संख्या ग्यारह व चौदह पर क्या लिख रहा है, इस चीज़ को ध्यान दीजिए। तो लिखा है ग्यारह से चौदह तक के पदों हेतु संबंधित विभाग के स्तर पर सेवा नियमों में संशोधन होने के पश्चात विज्ञापन जारी किया जाएगा। यानी कि आप समझ गए होंगे कि इन चीज़ों का जो पूर्व के जो है पेपर आते थे उसमें कुछ परिवर्तन किए जाएंगे। एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा, नंबर्स क्या होंगे वगैरह वगैरह आपको मैं बताऊंगा। ऐसा नहीं है कि नहीं बताऊंगा, बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा, इसी वीडियो में बताऊंगा। तो चैनल को भगाइए, वीडियो को जो है फॉरवर्ड नहीं कीजिएगा, पूरा सुन लीजिएगा बात, क्योंकि आप लोग जो है बहुत जल्दी में रहते हैं।
तो इसमें संशोधन जो है आरपीएससी के द्वारा जो है किया जा रहा है, इसमें मंथन किया जाएगा। उसके बाद ये फॉर्म बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जनवरी महीने में आएगा, जनवरी महीने में आएगा। दोस्तों मैं आपके लिख के बता देता हूँ कि जनवरी महीने में ये फॉर्म जो है आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप लिख लीजिए, मैं इसी चैनल पे यहीं पे मिलूँगा। जनवरी महीने में कोई कितना भी चिल्ला ले, जनवरी महीने में इसका फॉर्म देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, लेकिन एक चीज़ मैं आप सभी से कहना चाहूँगा कि R P S C, R P S C के द्वारा जो है ये फॉर्म जो है सबसे लेट, यानी कि आर एम कर्मचारी चयन बोर्ड जो है पहले, यानी कि ग्रेड थर्ड की फॉर्म निकालेगा। और लेकिन ध्यान दीजिएगा, आरपीएससी भले ही लेट में निकालेगा फॉर्म को, लेकिन आर कर्मचारी चयन आयोग से पहले इस भर्ती को जो है पूरा करा लेगा। उसका कारण ये है कि आपने पूर्व की भी पिछली भर्ती का भी अध्ययन किया होगा तो 2019 में सेकेंड ग्रेड की निकाली गई थी, जिसमें समथिंग बारह पोस्टें थी, समथिंग बारह पोस्टें थी, लेकिन उसके बावजूद भी सेकेंड ग्रेड को जो है दो हज़ार अठारह में जो है थर्ड ग्रेड की निकली थी, लेकिन जो है सेकेंड ग्रेड वाले ज्वाइनिंग कर लिए, उसके बहुत बाद तक जो है ये भर्ती कंप्लीट नहीं हो पाई थी। कारण चाहे जो भी हो, लेकिन मैं सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि ये आरपीएससी जो है फॉर्म निकालेगी, उसके छः महीने के अंदर सब कुछ जो है आपको कंप्लीट देखने को मिलेगा और लगभग लगभग नौ महीने के अंदर ज्वाइनिंग आपको करवा देगी। ध्यान दीजिएगा, मैंने क्या कहा कि नौ महीने के अंदर ज्वाइनिंग करवा देगी। तो आप अंदाज़ लगा सकते हैं कि फरवरी के लास्ट वीक या मार्च भी हो सकता है। ध्यान दीजिएगा, सरकार बहुत जल्दी में है, सब कुछ आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन सरकारी कार्य इतनी फास्ट वे अगर होने लगे तो एक एक भर्ती बता रहा हूँ आपको तीन तीन चार चार महीने में कंप्लीट होती नजर आएगी। K B S N B S जो है बहुत तेज़ भर्ती कराती है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। ध्यान दीजिएगा, समथिंग जो है बारह महीने का वक्त लगेगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। लेकिन आपको देखने को मिलेगा थर्ड ग्रेड का पहले विज्ञप्ति देखने को मिलेगी और सेकंड ग्रेड की बाद में देखने को मिलेगी, लेकिन आप सेकंड ग्रेड की तैयारी पहले शुरू कर दीजिएगा। थर्ड ग्रेड क्वेश्चन और लेवल की मैं बात करूँ, लेवल जो लेवल होता है, बहुत सारे स्टूडेंट के मन में होता है कि लेवल क्या होगा। तो दोस्तों मैं आपको एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन दे दूँ कि देखिए, जो जीके का पैटर्न होता है, जीके एक ऐसा टॉपिक होता है जो कहीं से कुछ भी पूछ सकता है। इस चीज़ से आप कितना भी पढ़ के जाएंगे तो ये मान के चलिए कि जीके आप जो है कितना भी कर लेंगे तो समथिंग पहले क्या था कि पचास ही नंबर का होता था, पचास तो forty five above, forty, forty five above जो है लड़के कर लेते थे, लेकिन इस बार जो है इसको चेंज किया जाएगा। कैसे किया जाएगा अगले टॉपिक पे बता रहा हूँ।
चलिए देख लीजिए, यहाँ पे आ, मैंने टॉपिक को लिया है कि क्या-क्या टॉपिक रहेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पुस्तकालय अध्यक्ष ग्रेड सेकेंड और थर्ड के लिए प्रतियोगी परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम विवरण। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तो परीक्षा 400 अंकों की होगी। देख लिए, परीक्षा जो है 400 अंकों की होगी, इसके पहले नहीं था। अब यहाँ पे देखिए, प्रश्न पत्र जो है 200 अंक के होंगे, यानी कि 2 नंबर का एक प्रश्न। ये तो आपका क्लियर हो गया। अब देखते हैं क्या-क्या रहेगा। प्रश्न पत्र अधिकतम 100 अंकों का होगा। प्रश्न पत्र अधिकतम 100 अंकों का होगा। प्रश्न पत्र की समयावधि 2 घंटे की होगी। प्रश्न पत्र में 100 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे। हाँ, 4 नंबर पे है, उत्तर के मूल्यांकन में नकारात्मक अंक लागू होगा, यानी कि निगेटिव मार्किंग लागू होगी। ध्यान दीजिएगा, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए उस विशिष्ट प्रश्न के लिए विहित अंकों का एक तिहाई भाग काटा जाएगा। ध्यान दीजिएगा, 1/3 काटा जाएगा। स्पष्टीकरण, गलत उत्तर के शुद्ध उत्तर या एक से अधिक उत्तर अभिप्रेत हैं। इसको देख लीजिए, 5 नंबर पे है, प्रत्येक प्रश्न के लिए न्यूनतम हर अंक यानी कि 40% आपको जो है आ, करना पड़ेंगे प्रत्येक प्रश्न पत्र के, यानी कि दोनों में 40-40 नंबर जो है लाना पड़ेगा। वहीं पे अगर आप अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थी हैं तो आपको 5% का वेटेज देखने को मिलेगा। पढ़ना क्या है हमको, पढ़ना क्या है तो राजस्थान का भौगोलिक, ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और सामान्य ज्ञान बताऊंगा क्या पढ़ना है आपको। इस चैनल पे सब कुछ पढ़ाऊंगा, ध्यान दीजिएगा, सब कुछ पढ़ाऊंगा। और कल से ही लाइब्रेरियन टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर दे रहा हूँ। क्यों? उसका रीज़न दोस्तों ये है कि आप समझ रहे होंगे कि समय मेरे पास बहुत अधिक है, एक साल। दोस्तों मैं कह रहा हूँ कि एक साल 365 दिन, प्रतिदिन एक दिन कम होगा। ध्यान दीजिएगा, एक दिन कम होगा। अगर 50 प्रश्न भी आप एक दिन में कंप्लीट करते हैं और उसमें से अगर एक प्रश्न पूछ दिया तो यानी कि आप जो है 99 प्रश्न को अटेंड करेंगे, न कि 100 प्रश्न को। इस चीज़ का ध्यान रखिए। 2 नंबर पे है राजस्थान के सामयिक मामले। 3 नंबर पे भारत और सॉरी विश्व और भारत का सामान्य ज्ञान, यानी कि आपको इंटरनेशनल लेवल के जीके भी देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ साइकोलॉजी, एजुकेशनल साइकोलॉजी भी देखने को मिलेगी। दोस्तों मैं आपको इस चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। आप यकीन मानिए, शिक्षा मनोविज्ञान को मैं बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा सकता हूं। क्यों? क्योंकि मैंने खुद भी ग्रेजुएशन लेवल तक जो है इसको पढ़ा है। आगे देखते हैं क्या रहेगा लाइब्रेरी साइंस में।
तो अगले लेवल में आप देख सकते हैं कि ज्ञान संगठन सूचनात्मक प्रसंस्करण यानी कि लाइब्रेरी साइंस, कुल मिला के बात समझिए पहले लाइब्रेरी साइंस से रिलेटिव जो है सौ अंक पूछे जाएंगे, सॉरी सौ अंक पूछे जाएंगे, दो सौ नंबर का प्रश्न होगा वगैरह वगैरह। ये सारी चीज़ मैं पहले, इसके पहले भी थोड़ी देर पहले बता चुका हूँ, सब कुछ जो है सब कुछ बता चुका हूँ क्या क्या पूछा जाएगा, और यहाँ पे सब कुछ जो है मेंशन है। लेकिन दोस्तों मैं आपको सीधी सीधी बात बताऊँ, अगर मैं अगर आपको सीधी सीधी यहाँ पे स्पष्ट करना चाहूँगा कि लाइब्रेरी साइंस के जितने भी टॉपिक हैं, चाहे वो वर्गीकरण हो, सूचीकरण हो, प्रबंधन हो, हिस्ट्री हो, लाइब्रेरी हो, संस्था हो, ऑर्गेनाइजेशन हो, कुछ भी हो, आपको मैं सब कुछ कंप्लीट कराऊंगा। और अगर आप मेरिट दुनिया बाद में बताएगी, मेरिट एग्ज़ाम के बाद बताएगी, लेकिन दोस्तों मैं एग्ज़ाम के स्टार्ट में ही सब कुछ अभी बता दे रहा हूँ। ध्यान दीजिएगा, इस चीज़ को मैं इस चीज़ को मैं अभी बता दे रहा हूँ आपको। मेरिट मैक्सिमम जनरल कैटेगरी की बता रहा हूँ सेवेंटी टू एट्टी, इस चीज़ को तो आप लोग मोहर मार लीजिएगा। इससे जो कम नंबर करके आएगा पेपर में वह अपने आप को स्वतः ही बाहर कर लेगा। ऐसा नहीं कि मैं आपको धमकी दे रहा हूँ, ऐसा नहीं सोचना आप सभी। अगर आप तैयारी करेंगे तो आप ऊंचाई को छुएंगे, और अगर आप सिर्फ टाइम पास के लिए इस भर्ती को देखना चाहते हैं तो मैं कह रहा हूँ टाइम पास करिए ना, रोक कौन रहा है। लेकिन अगर आप इससे कम करते हैं तो आप जो है अपने आप को जो है बाहर मानिएगा। अगर आप इसके प्लस करते हैं, इससे प्लस करते हैं, चाहे वो दो ही नंबर क्यों ना हो, दो नंबर भी प्लस करते हैं तो आप अपने आप को जो है मिठाई खाना शुरू कर दीजिएगा। कारण, उसका कारण है पिछली बार फॉर्म की बात की जाए ग्रेड थर्ड की, थोड़ा मिटा दें, ग्रेड थर्ड की बात की जाए तो एट्टी सेवन थाउजेंड जो है फॉर्म जो है फिलअप हुए थे। वर्तमान की अगर मैं बात करूं तो समथिंग एक लाख प्लस फॉर्म हो जाएंगे, ये भी याद रखिएगा। पिछली बार जब पहली फॉर्म को डाला गया था तो जहाँ तक मुझे याद है दो हज़ार सोलह में करीब सात या आठ हज़ार जो है फॉर्म जो है डाला गया था। वहीं पे दो साल के बाद जो है फॉर्म संख्या बढ़ के कहाँ पहुँच गई, आप खुद देखिए कहाँ पहुँची, दस गुना से भी अधिक पहुँच गई। तो सोच लीजिए इस बार तो तीन साल का समय लगा है मित्रों। तो ये मान के चलिए अगर ये फॉर्म जो है डेढ़ लाख भी हो जाएं तो कोई आश्चर्य की बात इसमें नहीं रहेगी। आते हैं अगले टॉपिक पे।
किस तरीके से पढ़ें, किस तरीके से पढ़ें दोस्तों, करंट अफेयर्स, जीके और लाइब्रेरी साइंस, इतना तो मैं तैयार आपको कराऊंगा। भारतीय जीके वो भी तैयार कराऊंगा। इंटरनेशनल जो मैं नहीं करा पाऊंगा, मैं अभी बता दे रहा हूँ, इंटरनेशनल विश्व ज्ञान जो है वह आपको कोई अच्छी बुक या कोई यूट्यूब पे कोई बेस्ट सर हों पढ़ाते हों, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आ, मैं सब कुछ जो है कर पाऊँगा, नहीं, एक आदमी के बस की बात नहीं है, क्योंकि बहुत सारे मैटर टाइप करने पड़ेंगे, वो आसान नहीं रहेगा। तो दोस्तों इसको जो है आप किसी और पे देखिएगा, बाकी मैं टोटल कवर आपको करवाऊंगा, इस चीज़ का मेरा वादा है। एक साल मुझे समय दीजिएगा, एक साल जो भी वीडियो डाल रहा हूँ, पूर्व में भी वीडियो डाल चुका हूँ, और मेरा जब मुझे जब जिस दिन टाइम मिलता है, मेरे कॉलेज से जब टाइम मिलता है, तो मैं आपको बताऊं, मैं एक एक दिन में दस दस वीडियो भी डाल सकता हूं। क्यों? क्योंकि जब मैं टाइप करना करने बैठता हूं तो पाँच पाँच घंटे आराम से बैठ के मैं टाइप कर सकता हूं। अगर मैं पाँच घंटे टाइप कर रहा हूं तो आप समझ सकते हैं कि कम से कम दस वीडियो तो मैं बना ही लूँगा। इतना तो आपको भी भरोसा होना चाहिए मेरे पे। और नहीं भी किया तो प्रतिदिन एक वीडियो टॉपिक, चाहे टेस्ट सीरीज के ले लूँगा, वन लाइनर के ले लूँगा, स्टडी मटेरियल में ले लूँगा, मैं प्ले लिस्ट बता दूंगा, बना दूंगा आप सभी को। आप लोग जो है नोटिफिकेशन में जाके उसके कौन सी वीडियो जो है डाली गई है उसको चेक करेंगे और देखना शुरू करेंगे। दूसरी चीज़, क्योंकि दूसरी देखिए दोस्तों, मैं डिग्री कॉलेज में लाइब्रेरियन भी हूँ और पार्ट टाइम एजुकेशन भी पढ़ाता हूँ, क्योंकि हमारे कॉलेज में जो है एजुकेशन टीचर नहीं है, तो मैं एजुकेशन भी पढ़ाता हूँ और लाइब्रेरी मैनेजमेंट भी करता हूँ। इसलिए मैंने कहा कि शिक्षा मनोविज्ञान ये चीज़ मैं आपको बेस्ट पढ़ा सकता हूँ, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि डिग्री कॉलेज में first year, second year, third year तीनों के तीनों को बच्चे को जो है एक्सप्लेन करना किसी चीज़ को आसान चीज़ नहीं है। तो दोस्तों ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। अब करते हैं पे स्केल की बात और सीटों की बात, कितनी सीटों पे भर्ती होगी। तो दोस्तों छत्तीस सौ रुपया ग्रेड पे आपको देखने को मिलेगा थर्ड के लिए, थर्ड के लिए। और सेकंड ग्रेड के लिए अगर मैं बात करूं बयालीस सौ रुपया देखने को मिलेगा। सीटों की मैं बात करूं तो समथिंग सेकंड ग्रेड के लिए आ, ऐसा अंदाज़ है मेरा, मैं हंड्रेड परसेंट जब तक मेरे सामने फैक्ट्स नहीं आता मैं नहीं बोलता हूँ, अंदाज़ बता रहा हूँ। सुनने में आ रहा है कि साढ़े चार सौ आएगा, लेकिन मैं कहता हूँ कि चार सौ भी आ जाए बहुत बड़ी बात है, ध्यान दीजिएगा, चार सौ भी आ जाए बड़ी बात है। लेकिन थर्ड ग्रेड की जहाँ तक मैं बात करूँ, मान के चलिए पाँच सौ के करीब में आएगी। ये तो हो गई सीटों की बात और पे स्केल की बात। अब आते हैं बिहार लाइब्रेरी का क्या चल रहा है। दोस्तों बिहार लाइब्रेरी में बहुत सारे न्यूज़पेपरों में इस तरीके के प्रकाशन देखने को मिल रहे हैं अलग-अलग चीज़ों से। मैं आपको एक छोटा सा क्लिप दिखाना चाहूँगा।
ये पेपर कटिंग है दोस्तों, इसमें दे रखा है कि 1800 हाई स्कूल में जो है लाइब्रेरियन की बहाल होंगे। तो दोस्तों ये 1800 तो होंगे, ये तो आप मान के चलिए, कन्फर्म ही कन्फर्म है। दोस्तों मैंने बहुत सारे यूट्यूब चैनलों को देखा है कि वह एक साल पहले से जो है Bihar library Bihar library Bihar library चिल्ला रहे हैं। मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि उनको ये न्यूज़ कहाँ से उठा लेते हैं, जबकि ये पेपर मैं पुराना उठाया हूँ, ऐसा नहीं कि ये कल के पेपर का है या आज के पेपर का है। मेरी बात पूरी सुनिएगा। बिहार लाइब्रेरी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, समथिंग 2000 पोस्ट जो है आपको देखने को मिलेगा और लाइब्रेरी में बहुत बड़ी भर्ती ये मानी जाएगी। भारत के इतिहास की मैं बात करूँ तो लाइब्रेरी साइंस साइंस के सेक्टर में तो बिहार जो है कुछ नया करने को देखने को मिलेगा। तो ये बहुत बड़ी भर्ती रहेगी। तो ये भर्ती कब तक आएगी एग्जैक्ट डेट मैं भी नहीं बता सकता, लेकिन ये भर्ती बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगी आपको, ऐसा मैं अनुमान लगा सकता हूँ। मान के चल सकते हैं कि मार्च या अप्रैल में ये भर्ती आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों तैयारी करते रहिए। एक इन्फॉर्मेशन छोटी सी और ले लीजिए मेरे से, DSSSB Delhi board के द्वारा जो है समथिंग जो है लाइब्रेरियन की 360 पोस्ट जो है खाली है, 360 प्लस पोस्ट खाली है और ये भर्ती भी जल्दी ही देखने को मिलेगी। तो दोस्तों ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन, आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और कल से टेस्ट सीरीज़ में सम्मिलित होइए रात को आठ बजे प्रतिदिन, और वन लाइनर या टेस्ट सॉरी स्टडी मटेरियल में दिन में या शाम को कभी भी जब भी टाइम मिलता है मैं अपलोड कर देता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल घंटी को दबाइएगा और जो है नोटिफिकेशन को चेक करते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।